हिंदु धर्म पर पूरी तरह पंडों की कबजा है क्योंकि पंडों और मनु अस्मृति के हिसाब से पंडा ठाकूर और पनियों के अलावा कोई भी हिंदु धर्म ग्रंथ नहीं पड़ सकता है या सुन भी नहीं सकता है यदि गल्ती से भी निम्न और सुद्र जाती के लोग हिंदु धर्म ग्रंथ को सुन लेता है तो उसके कान में पिगला हुआ अलोहा डालने का आदेश है ऐसा है मनु अदी हिंदु धर्म हिंदु धर्म से नौ मुस्लिम बनी महिला डाक्टर जाकिर नाइक से सवाल करती है कि वैश्म देवी मंदिर में मुर्ती नहीं नहीं है बलकि सिर्थ ये पत्तर है जिसकी लोग पूजा करते हैं आखिर लोग पत्तर की पूजा क्यों करते हैं डाक्टर जाकिर नाइक ने काफी अच्छा और बेहतरीन जवाब दिया है सवाल करने वाली महिला को जवाब सुनकर पूरा मजमा जोम उठा तो आईए देर नहीं करते हुए डाक्टर जाकिर नाइक का जवाबी वीडियो दिखती है माइक नमबर तीन में कोई खातूनों सवाल कीजिए जी सिश्टर तर्टर अससलाम वालेकूम मेरा नाम अर्शिया अंसारी है पहले मेरा नाम प्रीती सेठी था आई उस्टो बिलॉंग तो अ पंचाबी फैमली मैं आज की डेट में दावा कर पाती हूँ अपने फ्रेंज से कलीक से आई मैं स्पोर्ट स्टीचर बट वन इट कमस तू तो गॉर्ड इस वैशनो देवी और शेर वाली माता आई गेट रियली नो आंसर पो रेट अपने कहा कि आप दावा करेंगे वैशनो देवी मिलेंगे तो दावा कर सकेंगे नहीं मिलेंगे तो कैसा करेंगे जिस तरीके से मैंने आज मेरी तकरीर में मेरा खिस्सा था खुदा का स्थवर हिंदू मजब में इस मजब में आप बोलिए कि आप जब वेद पढ़ते है वेद में लिखाया यजुर वेद चैप्ट नमबर 32 श्लोक नमबर 3 में नातस्य पतिमास्ती उस इश्वर की कोई प्रतीमा नहीं कोई अक्स नहीं कोई फोटोग्राफ नहीं कोई प्रेंटिंग नहीं कोई बुत नहीं कोई मूर्ती नहीं कोई स्टैच्चू नहीं तो जो वेशनू देवी जो गॉड़िस है इसकी मूर्ती हो सकती यह जो उन्हों को मिलता है दूसरी किताबों जो हिंदू मजब के नीचे के किताबों में हैं लेकिन जब भी कोई हिंदू मजब के किताब में टक्रा होता है वेद की बात और उची होती है यह सबसे उची किताब है तो वेज से जब देखेंगे वेज में कहीं भी नहीं लिखा है कि इश्वर की प्रतीमा है हिंदू मदब में दो किसम की किताब है एक है शृती दूसरी है स्मृती शृती मतलब वो किताब जो इश्वर की आई हुई स्मृति मतलब वो किताब जो इनसानों ने लिखी है तो इनसानों के किताब में मिलावट हो चुकी है और इसमें कई चीजे है जो शुति के खिलाफ है तो आप जब मुताला करेंगे उनसे ये कहिए कि ये शुति में नहीं लिखा है शुति मतलब वेद और जब आप हवाला देंगे जिस तरीक्स में तक्रीर में दिया हूँ उस तरीके से इंशालला आप अपने दोस्तों को ये दावत दे सकेंगे कि इश्वर की कोई प्रतिमा नहीं कोई अक्स नहीं कोई मूर्ती नहीं कोई बुत नहीं अगर वैशनोदेवी मंदिर जायेंगे वहाँ कोई प्रतिमा नहीं कहता हूँ अक्स चाये प्थर भी वह प्रतिमा में आ जाता है पत्थर को पूझना हराम है जिस तरीके से मैंने कहा यजुरुवेद में यजुरुवेद में चैप्टर नमबर 40 मंत्रा नमबर 9 में अंधात्म पविशन्ती या सम्मूती मुपास्ते अंदकार में वो लोग जा रहे है जो लोग कुद्रती चीजों की अबादत करते चाहे वो हवा हो आग हो पानी हो और वो लोग और घोर अंदकार में जा रहे है जो बनाईवी चीजे हो चाहे टेबेल हो चैर हो मूरती हो या पत्थर को तराष्ते है ये सब की अबादत करना यजुरुएद अध्याय नमबर 40 मंत्रा नमबर 9 के हिसाब से हराम है तो पत्तर की पूजा करना भी हराम है इसलाम मजब में हराम है हिंदू मजब में भी हराम है चाहे आप उसको तराशो या नमच तराशो अबादत सिर्फ करना चाहे खुदा की और उस खुदा का कोई अक्स नहीं और आप उस खुदा को देख नहीं सकते इस दुनिया में अपनी आँखों से उस खुदा को देख ही नहीं सकते लिखा है बाइबल में पुरान में भी हिंदू स्क्रिप्चर में अगर आप खुदा की बराबरी कोई भी चीज से कर सके इस दुनिया में चाहे वो आस्मान की चीज़ हो या धर्टी की चीज़ हो तो वो खुदा हो ही नहीं सकता खुब दान सब्सक्राइब